नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है, UPSSSC से जुड़ी हुई सभी अपडेट हम आपको अपडेट कराते हैं और हम एक और नए अपडेट के साथ आपके सामने उपस्थित हैं। जैसे कि आप लोगों को पता है कि 2022 में एक विज्ञापन जारी किया गया था आठ हज़ार पिचासी पदों पर, जो 2021 के पैट पर था, उसका फाइनल रिजल्ट 30 दिसंबर 2023 में प्रकाशित कर दिया गया था और उनमें सभी जितने भी चयनित विद्यार्थी हैं उन सभी को मेरी ढेर सारी शुभकामनाएं। अब दोस्तों, जिनका नहीं हुआ है उसमें तो देखिए दुख की बात तो है, सभी को इस दुख को झेलना पड़ता है अपनी लाइफ में एक या दो बार, ठीक है। परंतु ये नहीं होता कि देखिए इस बार के यहाँ पर देर है मगर अंधेर नहीं है, तो अब आपको घबराना नहीं है। मैंने अभी कहा देर है बट अंधेर नहीं है, बिल्कुल सही बात है। अभी अभी एक सूचना हमको मिली है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे कई दिन से लगभग लगभग दो माह से जब से रिजल्ट आने की चल रही थी या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो रहे थे पिछली भर्ती के, जब से बहुत सारे बच्चे चिंतित ये थे सर नई वैकेंसी कब आएगी। तो UPSSSC ने एक कच्चा चिट्ठा जिसे कहते हैं, कच्चा चिट्ठा नोटिफिकेशन से पहले एक कच्चा चिट्ठा चिट्ठा तैयार होता है कि किस मतलब कितने पदों की यहाँ पर रिक्ति है और कितने पद आगे भविष्य में भरे जाने हैं नोटिफिकेशन को लेकर। तो एक कच्चा चिट्ठा तैयार किया और उसी का डाटा जो है हमको प्रोवाइड हुआ है और जो आपके सामने हम साझा करने वाले हैं। तो देख लीजिए क्या है, UPSSSC लेखपाल नई भर्ती 2024 में, ठीक है बच्चा, पदों की संख्या जो है वह आपकी चार हज़ार चार सौ तैंतालीस पद है, यानी कि चवालीस सौ तैंतालीस पद है। ये पद घटे नहीं, घटेंगे नहीं, केवल पद बढ़ाए जा सकते हैं। इन पदों की संख्या चवालीस सौ से लेकर सात हज़ार तक हो सकती है। इन पदों की संख्या कितनी हो सकती है? चवालीस सौ तैंतालीस से लेकर सात हज़ार पद तक हो सकते हैं, जैसा मुझे बताया गया। मैं इतना ही आपको बात बता रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। फिलहाल में हम अभी अपने पदों की बात करके चलेंगे तो हम बात करके चलेंगे केवल चवालीस सौ तैंतालीस पदों पर बात करके चलेंगे। नई वैकेंसी चवालीस सौ तैंतालीस पदों पर 2024 में आपको देखने को मिलेगी। अब बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि सर नोटिफिकेशन कब आएगा, तो नोटिफिकेशन बेटा आएगा इनके ज्वाइनिंग के बाद। जो आठ हज़ार पिचासी पद हो गए हैं, आठ हज़ार पिचासी पद हो गए हैं, पहले इनका क्या होगा, ज्वाइनिंग होगा और ज्वाइनिंग के बाद जो है आपका नोटिफिकेशन आ जाएगा। आप समझते हो कि ये जो लेखपाल है, राजस्व लेखपाल, ये दरोगा रैंक का होता है, इसकी पावर दरोगा रैंक की होती है। मेरी बात समझ पर समझ रहे हो ना, बहुत बड़ी बात है। चकबंदी लेखपाल तो बहुत ऊपर है जो अभी पे, मगर ये जो है अभी कितने पदों की ज़रूरत है, चार हज़ार चार सौ तैंतालीस। और राजस्व विभाग विभाग में लेखपालों की कमी थी, इसी वजह से इस भर्ती को जो है बहुत तेज़ी से पूरा कराया गया, ठीक है भाई। और रही बात ये कि ये पद खाली क्यों है, क्योंकि इतने लोगों का जो है प्रमोशन करके उन्हें इंस्पेक्टर पद पर जो है नियुक्त कर दिया गया है, ठीक है भाई, यानी कि इनको डिपार्टमेंटल प्रमोशन मिल गया है। बात करते हैं नोटिफिकेशन कब तक आएगा, जब तक इसका ज्वाइनिंग होगा उसके बाद नोटिफिकेशन आएगा। अभी नोटिफिकेशन की हमें कोई जानकारी नहीं है, झूठ बोलना हमारे पास की बात है नहीं कि साहब मार्च में फरवरी में, अब भी कोई जानकारी हमें नहीं है। ज्वाइनिंग के बाद हमें बताया है पद का नाम है यूपी लेखपाल। पैट बता दिया गया है कि कब होगा। पैट इसमें 2023 वाला मान्य होगा, जो 25 जनवरी जो 25 जनवरी दो हज़ार तेईस चौबीस से लागू हो जाएगा। जो 2024 से लागू होगा कौन सा, 2023 वाला पैट होगा। इसमें योग्यता क्या होने वाली है बेटा, तो देखिए दस दस प्लस टू यानी कि टेन प्लस टू इसे कहते हैं इंटरमीडिएट। ट्रिपल सी प्रमाण पत्र होना जरूरी है। जिन बच्चों ने अभी तक ट्रिपल सी नहीं बनवाया है वो ट्रिपल सी बनवा लीजिए, बिल्कुल जल्दी से बनवा लीजिए ट्रिपल सी, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो हैं ट्रिपल सी में भी बाहर हो जाते हैं, क्योंकि वह नोटिफिकेशन के बाद में ट्रिपल सी बनवाते हैं, परंतु नोटिफिकेशन की डेट से पहले, फाइन अंतिम डेट से पहले का नोटिफिकेशन आपका वो मांगा जाता है, ठीक है, मतलब ट्रिपल सी मांगा जाता है जो लिखा। और भी अधिमान योग्यता हो जैसे कि एनसीसी, तो इसमें थोड़ी सी फाइनल कट ऑफ में इसको वरीयता मिल जाती है जब सेम नंबर पर होते हैं तब बच्चे, ठीक है, सेम नंबर पर जब बच्चे होते हैं तो खुद उनको वरीयता दी जाती है जिनके पास अधिमान सूचना होती है, जैसे कि ट्रिपल सी में बी प्रमाण पत्र, ए प्रमाण पत्र या सी प्रमाण पत्र, इनमें जो भी अधिमान होती है इस तरीके से, ठीक है, उनको वरीयता दे दी जाती है। इसमें हम आपको बताने वाले सिलेक्शन प्रोसेस जो होता है, अब रिजल्ट के बाद जब रिजल्ट आ जाता है तो सबका जो ध्यान होता है वो नई वैकेंसी की तरफ होता है और उसमें रखता है कि इसकी सिलेक्शन होने की क्या प्रक्रिया है, जो हमारे गांव, हमारे कस्बे, हमारे मोहल्ले, हमारे परिवार में सेलेक्ट हुआ है, हम भी उसी में सेलेक्ट होना चाहते हैं, तो उसकी सिलेक्शन प्रक्रिया या प्रोसेस क्या है। तो मेरे प्यारे बच्चों, पहले हम आवेदन करते हैं और आवेदन की फीस कटती है पच्चीस रुपये। कितनी कटती है? पच्चीस रुपये फीस कटती है। उसके बाद में पैट शॉर्ट लिस्ट आता है, पैट शॉर्ट लिस्ट स्कोर आता है कट ऑफ। जैसे कि इसका जो शॉर्ट लिस्ट आया था वो तिरसठ नंबर पर आया था, तिरसठ नंबर पर शॉर्ट लिस्ट आया था पिचासी से वालों का 2021 के पैट में। तो ऐसे ही शॉर्ट लिस्ट आएगा और शॉर्ट लिस्ट आने के बाद में जो भी कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे, यानी कि जो भी कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे उन्हीं कैंडिडेट को मुख्य परीक्षा देने का मौका मिलेगा। क्या मिलेगा? मुख्य परीक्षा देने का मौका मिलेगा। उस मुख्य परीक्षा देने के लिए दो सौ रुपये का पेमेंट किया जाता है। कितने रुपये का पेमेंट किया जाता है? दो सौ रुपये का पेमेंट किया जाता है बच्चा। कितने का? दो सौ रुपये का पेमेंट किया जाता है। पहले पच्चीस रुपये का आवेदन होगा, उसके बाद सो पैट शॉर्ट लिस्ट आएगी। जिसने 2023 का पैट भरा था और उसमें बैठा था वही इसमें आवेदन करने योग्य था। अभी पैट में कितना स्कोर चाहिए वो हम अभी एक आपके लिए वीडियो बनाएंगे पदों के अनुसार, ठीक है। दो सौ रुपये आपको पेमेंट करना पड़ेगा, फिर आप मुख्य परीक्षा के पात्र होंगे, जिसमें कि आपको सौ प्रश्न पूछे जाएंगे, सौ अंक के पूछे जाएंगे।
इसमें सिलेबस बहुत पेचीदा है, आपको जितना तैयार कर लिया तो वो धनी है, जिसने तैयार नहीं किया वो गरीब है। देखिए मुख्य परीक्षा 100 प्रश्न 100 अंक, समय अवधि 2 घंटे, समय अवधि 2 घंटे और one by four negative marking, one by four negative marking. Syllabus इसमें बच्चा है सामान्य हिंदी है, 25 प्रश्न हैं और 25 ही अंक हैं। वहीं पर सामान्य ज्ञान बेटा 25 ही प्रश्न है और 25 ही अंक हैं। वहीं पर बच्चा गणित 25 ही प्रश्न है और 25 ही अंक का होता है। और उसी में ग्रामीण परिदृश्य परिवेश, ग्रामीण परिदृश्य परिवेश 25 प्रश्न और 25 ही। कट ऑफ 4 डीवी, इसका जो कट ऑफ आता है वो किसके लिए आता है? डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आता है। सिलेबस का कट ऑफ वेरिफिकेशन के लिए आता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के। जब हमारा डीवी हो जाता है, जब हमारा डीवी हो जाता है तो लगभग 3 गुना बच्चों को जो है डीवी में बुलाया जाता है, यानी कि वैकेंसी का 3 गुना। पैट में जो लिया जाता है वैकेंसी का लगभग 30 गुना, 32 गुना या फिर 45 गुना भी देखने को मिला है। ये आपका अभी जूनियर सिस्टम बीपीओ के एग्जाम में देखा गया 45, 32.5 जो देखा गया बच्चा 32.5 ये देखा गया किसमें, जूनियर असिस्टेंट बारह सौ बासठ वैकेंसी में, बारह सौ बासठ वैकेंसी में देखा गया साढ़े बत्तीस। तो हम 30 गुना मान के चल रहे हैं कम से कम, वैकेंसी का 30 गुना, यानी कि चार तिया बारह, चार यानी एक सौ, ऐसा मान चलिए एक लाख तीस हज़ार अप्रोक्सली, एक लाख तीस लाख हज़ार, एक लाख पच्चीस हज़ार लगभग। अगर हम इसका 30 गुना कर दें, सॉरी 30 गुना कर दें तो 0 और तीन तिया नौ और तीन चौक बारह, तीन चौक बारह और एक तेरह और तीन चौक बारह और एक तेरह, समझ गए नहीं? तो कितना 1,33,490 बच्चे जो है इसमें मुख्य परीक्षा देने का मौका मिलेगा। अभी वो सीटें बढ़ सकती हैं तो और भी ज़्यादा हो सकता है, ठीक है बेटा, उनको मौका मिलेगा यहाँ पर, ठीक है। और उसके बाद में जो कट ऑफ आएगा आपका वो आएगा डीवी के लिए, जो इसमें आपका स्कोर होगा। ये डीवी के लिए जो हाई स्कोर गया था, पहले तो गया था, पहले जो गया था बेटा वो गया था छिहत्तर पॉइंट कुछ गया था शायद, अंतिम कट ऑफ जो था 70 था, 70 वालों तक को बच्चों को डीवी कराया गया था, 70 वाले बच्चों सत्तर पॉइंट पाँच आई थिंक या सत्तर या सत्तर पॉइंट दो पाँच, बस इसको एक बार देख लेंगे तो इतना था अप्रोक्सली, इतना पर डीवी हो गया था। परंतु फाइनल कट ऑफ जो गया था वो, वो गया था तिरासी पॉइंट दो पाँच जनरल, इक्यासी पॉइंट दो पाँच O B C, E W S, ठीक है, महिलाओं का सतहत्तर पॉइंट पाँच ये था महिलाओं का, इतना लगभग ये था। तो आपको अगर 80 तिरासी पिचासी परसेंट नंबर लाने हैं, उसके बाद आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराओगे और जब आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। तो मतलब पूरी चीज़ किस पर टिकी हुई है, एग्जाम पर, इसमें कोई फिजिकल कुछ नहीं ये होता है। तो ये सारी प्रक्रिया है। आपको अगर आपका सपना इस बार टूटा है लेखपाल बनने का, तो अगली बार कमर कस लीजिए और तैयारी इतनी कीजिए कि वो कहते हैं ना कि दागो और भूल जाओ, आप एग्ज़ाम इतना ज़बर दे दो, नंबर इतने अच्छे कर दो कि उसके बाद आप मेरिट की टेंशन ही भूल जाइए।
ठीक है दोस्तों, तो ये थी हमारे द्वारा जानकारी। बहुत सारे बच्चे चिंतित भी थे, तो हमारी बात ही बनती है जब हम UPSSSC के संबंधित काम कर रहे हैं तो हम आपको क्यों नहीं करें संतुष्ट, क्यों ना करें हमको आपको आपकी चिंताओं को क्यों ना हम अपने मन में रखें और उनको हम आपको चिंताओं से दूर रखें। ठीक है, तो हम इस पर काम कर रहे थे, तो हमने आपके लिए एक ये खुशी का माहौल, नया साल पर, नया साल है, नया माहौल है, और अपनी तैयारी जो पुरानी बातें जो हुई हैं उनको भूल कर अपनी तैयारी शुरू कर लीजिए। जैसे कि वर्ल्ड कप, वर्ल्ड कप हम हार चुके थे, फिर भी 10 मैच हमने अच्छे खेले, हम अंतिम मैच में जो है हार गए। परंतु एक बात और आपको देखने को मिलेगी, उसके बाद आज वही बल्ले बॉलर हमारे, वही बॉलर जो है आज 55 रन पर जो है दक्षिण अफ्रीका को ऑल आउट कर दिया है, समझ गए नहीं। और लंच ब्रेक भी नहीं हुआ। तो क्या है, अगर टीम इंडिया निराश होकर खेलना छोड़ देती, खेलना छोड़ देती तो क्या ये कीर्तिमान रचते? नहीं ना। तो जब टीम कोई हार जाती है तो खेलना नहीं छोड़ते। तो आप भी अगर किसी मैच से बाहर हुए हैं तो आप खेलना मत छोड़ो, आप तैयारी करना मत छोड़ो, आप तैयारी बेहतर करो, समझ गए नहीं, तैयारी बेहतर करो। जब तक आपको कुछ नया सीखने नहीं मिले, जब तक आप देखिए हम क्या कहते हैं, एक मुझे डायलॉग बहुत अच्छा आता था, हम गरीब लोग हैं, हम कभी हारते नहीं हैं, हम या तो जीतते हैं या फिर सीखते हैं। इस बात को मायने में बिठा लो अच्छे से, ठीक है बच्चा। नोटिफिकेशन बहुत जल्द आ जाएगा, जैसे ज्वाइनिंग होगी आपको लग जाना चाहिए इसकी तैयारी में। अभी से रट डालो इन सारी चीज़ों को, तैयार कर डालो इन चीज़ों में, लग जाओ दिन रात एक मेहनत करके, और अपने आप को 6-7 महीने के लिए जो है बंद कर लो कमरों में और तैयारी करो दब कर, ठीक है दोस्तों। ये रीलबाजी में कुछ नहीं रखा, ठीक है, तो छोड़ दो ये रीलबाजी, ठीक है दोस्तों। तो जैसी अधिसूचना आएगी, अभी कच्चा चिट्ठा तैयार हुआ है, जैसी अधिसूचना के लिए चिट्ठा तैयार होगा हम आपको तुरंत एकदम एक वीडियो लेकर आएंगे, तो आप निश्चिंत रहिए, आपकी वैकेंसी बिल्कुल तैयार है। तो मिलते हैं किसी खास न्यूज़ के साथ, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।